नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों के लिए आई ओपनर हो सकता है। आज मैं आपसे स्टार्टिंग में ही चार क्वेश्चन पूछ रहा हूं। नंबर वन, अगर आप Export का व्यापार शुरू करना चाहते हो तो क्यों करना चाहते हो? क्या इसका रीजन आपने कभी देखा है? Export के अंदर हर इंसान बायर के लिए परेशान है कि मुझे बायर कहां मिलेगा, बायर कहां मिलेगा। मेरा क्वेश्चन यह है कि बायर आपसे माल क्यों खरीदेगा? क्या इसका जवाब कभी आपने सर्च किया है? अगर बायर को माल दे भी दिया, एनी how आपने मटेरियल दे दिया, Export कर दिया, तो उसका पेमेंट कैसे आएगा? क्या आपने कभी सोचा है? क्या पेमेंट टर्म्स आपके लिए अच्छे होंगे? दोस्तों, हजारों लोग, लाखों लोग हर साल Export का व्यापार शुरू करते हैं, लेकिन उसमें से सक्सेस सिर्फ कुछ होते हैं। और ये फैक्ट है जो आपको कोई नहीं बोलेगा। जितने आप ये देखते हो कि इसका Export हुआ, उसका Export हुआ, आप लोग एक्साइटमेंट में Export में आ तो जाते हो, लेकिन क्या वो सक्सेस मिल पाती है जो आप डिजर्व करते हो? और लास्ट क्वेश्चन मेरा सिंपल सा लास्ट क्वेश्चन है, क्या आप बिना नॉलेज किसी का ऑपरेशन कर सकते हो? क्या आप बिना ड्राइविंग स्किल के किसी कार को ड्राइव कर सकते हो? क्या आप बिना स्विमिंग के नॉलेज के स्विम कर सकते हो? कहीं पे तैर सकते हो अगर आपको तैरना नहीं आता है? बिल्कुल नहीं। लेकिन यह बिजनेस इंडिया के अंदर बिना नॉलेज किया जाता है। यह बिजनेस इंडिया के अंदर, देश के अंदर एक एक्साइटमेंट के ऊपर किया जाता है। यह बिजनेस इंडिया के अंदर इनडायरेक्टली लॉस के लिए किया जाता है, क्योंकि यहां से Export तो बहुत होते हैं, लेकिन मोर देन 50% पेमेंट नहीं आते। Export बहुत होते हैं, लेकिन उसके बाद में कुछ नहीं होता। इसका कारण क्या है? इसका कारण है आप लोगों का एक्साइटमेंट। आप लोग इतना एक्साइटेड हो जाते हो एक्सपोर्टर बनने के लिए कि आप जो बेस स्टोरी है वो पूरी भूल जाते हो।
Knowledge is the key of success. मैंने स्टार्टिंग से हर वीडियो से एक ही चीज कही है कि आपको नॉलेज लेना चाहिए। एक ऐसा बिजनेस जिससे आप करोड़ों कमाना चाहते हो, एक ऐसा बिजनेस जिससे आप घर, बंगला, गाड़ी सब कुछ ऐसो आराम लेना चाहते हो, लेकिन उस बिजनेस का नॉलेज आपको नहीं है। है ना अजीब बात? जी हां दोस्तों, आज इसी के ऊपर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने आया हूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे पास में अब तक लाखों कॉल्स आते हैं, जिनमें मोस्टली कॉल्स एक ही चीज के लिए होता है कि बायर कहां मिलेगा, बायर कैसे मिलेगा। और मेरा क्वेश्चन हमेशा एक ही होता है कि बायर आपसे माल क्यों खरीदेगा। इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों को ढूंढना होगा और इस क्वेश्चन के जवाब के लिए ही आज मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप बिना नॉलेज के इस बिजनेस को करना चाहोगे तो आप प्लीज मत कीजिए, आप खुद का और देश का नुकसान बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि इसमें नुकसान ही होगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट आपको अब भी कह सकता हूं। क्योंकि आपके पास में नॉलेज नहीं है, आपके पास में स्किल्स नहीं होगी, आप किसी एजेंट के थ्रू जाओगे या फिर किसी पे डिपेंडेंट होके जाओगे, जहां पे जैसे भी जाओगे होगा वही जो वो चाहेगा, वो नहीं होगा जो आप चाहोगे अपने बिजनेस के लिए। नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। अगर आपको नॉलेज है तो आप अपने बिजनेस के डिसीजन खुद ले सकते हो। अगर आपको नॉलेज है तो आप अपने बिजनेस के अंदर बहुत सारी चीजें खुद कर सकते हो। आप बायर के साथ में एक रिलेशनशिप बना सकते हो अगर आपको नॉलेज है तो। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो ये सब चीजें वेस्ट हैं। और आज इसी नॉलेज का महाग्रंथ मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। हो सकता है कुछ लोग सोचेंगे कि ये अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहा है, डेफिनेटली मुझे उससे कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि एटलीस्ट मैं उन लोगों को बचाने की कोशिश कर रहा हूं जो एक्साइटमेंट के अंदर इस बिजनेस में आ जाते हैं और बर्बाद हो जाते हैं। एटलीस्ट इस नॉलेज के बाद में आप खुद का ये डिसीजन ले पाओगे कि मुझे ये व्यापार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। एक बार फिर से मैं Chetan Kumar Verma, Exim business advisor, export guruji, आप लोगों के लिए लेके आया हूं आज Export का महाकुंभ, महाग्रंथ दोस्तों, क्योंकि हमने आज तक जो भी सर्विस बिल्ड की है उससे 100% डेडिकेशन और 100% डेडिकेटेड सपोर्ट के साथ में बिल्ड किया है। और उसी सर्विस के अकॉर्डिंग हमने export guruji डॉट कॉम ये जो वेबसाइट लॉन्च की है, इसके ऊपर हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए diploma in import export business. Export guruji के होम पेज के ऊपर ही आपको ये मिल जाता है, जहां जिस पे क्लिक करने के बाद में इस तरीके से आपके पास में ये एडवांस्ड मास्टरी जो है इसका पेज आता है। मैंने यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्पेशल Export दिया है, मैंने import नहीं दिया है। Import is just like a module for me. मेरा फोकस सबसे ज्यादा इस एक यूएसपी जिसको बोला जाता है वो यूएसपी मेरी है Export की। मैं import पे उतना ध्यान नहीं देता हूं, मैं import पे उतना वर्कआउट नहीं करवाता हूं, बिकॉज import हो जाता है। Import का 75% पार्ट जो होता है आप मानिए सिर्फ सीएचए पे डिपेंड होता है, बाकी 25% जो चीजें होती है वो आप पे और मुझ पे यानी इन डॉक्यूमेंट बेसिस के ऊपर होती है। तो दोस्तों एडवांस ये जो डिप्लोमा है इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि इसकी कॉस्टिंग 25,000 रुपीज की थी, जो इस समय हमने डिस्काउंटेड प्राइस जो है वो इसकी 14,999 रुपए की है। अब इसमें आपको मिलता क्या-क्या है, 25 वीडियो बेस्ड पावरफुल मॉड्यूल्स हम लोगों ने इसमें कवर किए। 25 मॉड्यूल्स अपने आप में आप मानिए, मैं अभी आपको मॉड्यूल्स दिखाऊंगा कि इसमें क्या-क्या आपको मिलता है। 150 प्लस वीडियो जिसके अंदर आपको मिलेंगे, 10 plus powerful e books on concept clearing, practical task oriented है पूरा का पूरा, यानी आपको बहुत सारी चीजें जो हैं वो खुद को करनी पड़ती हैं, हम लोग करवाते हैं उन चीजों को, जिससे आपकी ग्रिप बने, जिससे आप एक एक्सपर्ट लेवल के ऊपर जाएं। फ्री वेबिनार्स, हम लोग जो वेबिनार्स लेते हैं और हमारे यहाँ पे प्रोफेशनल ही वेबिनार्स होते हैं, ये चार्जेबल होते हैं जो स्टूडेंट्स को फ्री में मिलते हैं। लाइव डाउट सेशन होता है फॉर कॉन्सेप्ट क्लियरेंस अगर कहीं पे आपको इश्यू होता है। Step to step practical SOP system हम लोग फॉलो करवाते हैं। एक प्रोफेशनल लेवल से जो एसओपी सिस्टम होता है, सिस्टम ऑपरेटिंग प्रोसेस जो है एक प्रोफेशनल लेवल के थ्रू पूरा का पूरा किया जाता है। लाइव ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनको प्रेजेंट किया जाता है, आपको सैंपल के तौर पे भी दिया जाता है बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स, ताकि आप एक्चुअल में समझ पाओ कि वो उस डॉक्यूमेंट की क्या प्रोसेस है। और ऐसे बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों। अगर हम मॉड्यूल वाइज इसको देखते हैं तो सबसे पहले हम लोग वेलकम, इंट्रोडक्शन, import Export का होता है, फिर बिजनेस ओवरव्यू होता है कि बिजनेस एक्चुअली है क्या। बहुत सारे लोग सर्विस क्लास से होते हैं, बहुत सारे लोगों ने ये बिजनेस किया ही नहीं होता, बहुत सारे लोग लोकल एंटरप्रेन्योर होते हैं। तो यहां पे एक सर्विस बेस्ड वर्किंग होता है कि बिजनेस ओवरव्यू एंड ऑप्टिमाइजेशन। उसके बाद में international business overview. International business क्या होता है, यहां पे मैंने बिजनेस ओवरव्यू बताया है, International बिजनेस नहीं। यहां पे International बिजनेस को एक्सप्लेन किया जाता है, एक्सप्लोर किया जाता है, और उसके बाद में आपके सामने आता है everything about import business in India. जैसा मैंने कहा एक मॉड्यूल, यहां पे एक मॉड्यूल में कम से कम 8 से 10 अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियोज होते हैं। यहां पे वो लिस्ट आपको नहीं दिखती है, वो लिस्ट इस कोर्स को शुरू करने के बाद में आपके पास में आती है। तो इनसाइट जैसे everything about import business in India, इसमें मोस्ट प्रोबेबली 10 से ज्यादा वीडियोज हैं, लेंथी वीडियोज होते हैं, प्रोसीजरल वीडियो जिनको बोला जाता है, एसओपी के अकॉर्डिंग पूरे वीडियोज होते हैं जो स्टेप टू स्टेप आपको सारी चीजें बताते हैं। बिगेन Export business जर्नी, मैं यहां पे ही import को क्लोज कर देता हूं क्योंकि import के अंदर इसके बाद में कुछ भी नहीं बचता है। मेरा फोकस सिर्फ एक ही चीज पे रहता है, वो है सिर्फ export, that is my USP. और इसके बाद में right product selection for export and import, उसके भी बहुत सारे हमने स्टेप्स दिए हैं कि किस तरीके से आप एक राइट प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर सकते हो। Business analysis domestic to international, बहुत सारे लोग लोकल बिजनेस स्ट्रक्चर से डोमेस्टिक से इंटरनेशनल में जाना चाहते हैं, जो चीज नहीं हो पाती है। यहां पे business structure is a very important key for your successful import export business, but यहां पे लोगों को नहीं पता होता है। तो बिजनेस एनालिसिस का काम होता है, मैंडेटरी एंड इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो हैं export business के लिए वो आपको बताए जाते हैं। इंटरनेशनल मार्केट रिसर्च सिर्फ रिसर्च नहीं है हमारे लिए, हम डीप ड्रिल करवाते हैं, आपके प्रोडक्ट की जो लॉबी है उसके डेस्टिनेशन तक आपको पहुंचाते हैं। डीप ड्रिल मतलब एकदम डीप ड्रिल, आपके राइट क्लाइंट तक कैसे पहुंच सकते हो, ये इसमें पावरफुल प्रैक्टिकल मैनर में ये बताया जाता है। इंटरनेशनल मार्केट रिसर्च के बाद में international buyer research, market research पहले होती है फिर बायर रिसर्च होती है, और बायर रिसर्च भी उतना ही डीप ड्रिल करवाया जाता है। कम से कम 10 से 15 तरीके के अलग-अलग लेवल्स वीडियो जो है, एसओपी सिस्टम्स आपको प्रोसीजर के साथ में बताए जाते हैं कि किस तरीके से आप बायर सर्च कर सकते हो। But as I said, export is my USP, so मैं बायर सर्च से ज्यादा बिलीव करता हूं how to attract international buyer, और इसके ऊपर हम लोग बहुत वर्कआउट करते हैं। इसके ऊपर हम आप लोगों को सिखाते हैं कि किस तरीके से आप अपने बिजनेस के लिए बायर को अट्रैक्ट कर सकते हो, क्योंकि ये जो बायर खुद होके आपके पास में आते हैं वो जेन्युइन लेवल पे बायर होते हैं, जिन्हें नीड होती है वो लोग आपके पास में आते हैं। International marketing with digital marketing secret tools. Digital marketing is not just like a 1 and 2 videos. हम लोगों ने इसके अंदर डिजिटल मार्केटिंग के बहुत सारी एक लाइब्रेरी क्रिएट कर दी एक तरीके से। फेसबुक के ही कम से कम 10 से 15 वीडियोज विथ ई बुक आप लोगों को मिलते हैं। तो आप बिजनेस ओवरव्यू के हिसाब से, बिजनेस ऑप्टिमाइजेशन के हिसाब से कैसे फेसबुक को यूज किया जा सकता है, ये हम आपको बताने का प्रयास करते हैं, सिखाते हैं हम आपको। डिजिटल मार्केटिंग फेसबुक पे जाओ ऐड कर दो, ये नहीं होता है।
आपके बिजनेस की वैल्यू कैसे बनेगी, आपका वैल्यूएशन स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, ये सब चीजें बताई जाती है। वेबसाइट का एसईओ हिडन जो होता है, एसईओ के हिडन सीक्रेट्स आपके साथ में होते हैं। Incoterms and best payment mode, आपको एडवांस पेमेंट कैसे मिल सकता है। बहुत सारे लोग व्यापार करते हैं क्रेडिट के ऊपर, लेकिन एडवांस पे कोई ध्यान नहीं देता, तो यहां पे एडवांस पेमेंट कैसे मिल सकता है यह आपको बताया जाता है। फाइनेंस और लोन के आपके पास में क्या ऑप्शंस है इंडिया के अंदर, डीआईवाई यानी डू इट योरसेल्फ के अंदर हम लोग आपको डॉक्यूमेंट कैसे क्रिएट करते हैं, लाइक परफॉर्मा इनवॉइस है, कॉमर्शियल इनवॉइस हो, सारी चीजें आप अपने हाथ से बनाओगे। कैन यू इमेजिन दैट? आप अपने बिजनेस के बैनर अपने हाथ से बनाओगे, आप अपने बिजनेस के इनवॉइसेस अपने हाथ से क्रिएट करोगे, और ये सब स्किल्स हैं। ये नॉलेज हम जो आपको दे रहे हैं ये आपके स्किल डेवलपमेंट के लिए देते हैं। International communication system is also very big, you can say the play a very big role in import export business, और इसके लिए हमने इसे एक इतना सेपरेट और डायनेमिक टूल के तौर पे आप लोगों के साथ में शेयर किया है कि जो बंदा, बहुत बार ऐसा होता है सर बायर मिल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, लेकिन डील लॉक नहीं हो रही, बायर मिल रहे हैं, कोटेशन भेज रहे हैं, बातचीत हो रही है, लेकिन डील क्लोज नहीं हो रही। ये कम्युनिकेशन स्किल के अंदर लैक ऑफ कम्युनिकेशन स्किल इसको बोला जाता है, जिसकी स्किल आप लोगों की डेवलप की जाती है। इंटरनेशनल बायर वेरिफिकेशन मेथड्स आप लोगों को बताए जाते हैं, पैकेजिंग सीक्रेट्स दिए जाते हैं, रिस्क कैसे मैनेज की जाती है, कैसे मिटिगेट कर सकते हो, freight forward and logistic deal किस तरीके से होती है, कस्टम हाउस एजेंट सीएचए का क्या रोल है, ड्यूटी क्या है, रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उससे किस तरीके से डील करनी चाहिए, प्री पोस्ट Export डॉक्यूमेंट कौन से होते हैं, स्पेशल डीप ड्रिल और इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन जो हमारे कोऑर्डिनेटर्स होते हैं उनके साथ में अटैच किया जाता है, plus live webinar and special lectures with experts. ये सारी चीजें आपको इसी एक कोर्स के अंदर मिल जाती हैं। यानी इसीलिए मैंने इसे Export का महाग्रंथ कहा है दोस्तों, क्योंकि ये Export का महाग्रंथ बन जाता है। और आने वाले टाइम में ऐसा नहीं है कि इसे हमने बना के छोड़ दिया, हम कंटिन्यू इसमें डेवलपमेंट कर रहे हैं, हम कंटिन्यू इसमें अपडेशन कर रहे हैं। और इसीलिए इस कोर्स को जो भी लेता है हम एटलीस्ट उसके साथ में एक टाइम शेड्यूल जो है वन ईयर का हम लोग देते हैं, ताकि एक साल तक आप कंटिन्यू सीख सको इन चीजों से कि किस तरीके से इस व्यापार को किया जाता है। और ये हमारे लिए सिर्फ एक कोर्स नहीं है, हमारे लिए ये एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। तो जो लोग हमसे जुड़ते हैं हम उनकी स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं, इसलिए इस कोर्स का इंपॉर्टेंस हमारे लिए भी उतना ही बढ़ जाता है। डेडिकेटेड सपोर्ट यहां पे मिलता है हमारे पास में, जितनी भी टीम्स है, जितनी भी लाइंस होती हैं, क्योंकि मेरा पर्सनली मानना है कि डिजिटली जब आप करोगे, क्योंकि इंटरनेशनल बिजनेस में करना आपको ही पड़ेगा, सीखना आपको ही पड़ेगा। आपको सीखना एक बार है, जिंदगी भर काम आएगा। अगर किसी और से काम करवाते हो तो बार-बार आपको काम करवाना पड़ेगा। तो ये आपको सोचना है कि किसी और से करवाना है या खुद की स्किल्स को डेवलप करके, क्योंकि किसी और से भी करवा रहे हो, अगर आपको नॉलेज है तो वो आपको बेवकूफ नहीं बना सकता। तो दोस्तों इस तरीके से ये पूरा कोर्स आप लोगों के सामने है। जो लेना चाहते हैं यहां पे सिर्फ आपको बाय नाउ पे क्लिक करना होता है। बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद में रोटेट होता है, आपका जो ये पैकेज है वो आपका ऐड हो जाता है आपकी कार्ट के अंदर, जहां पे आपको पूरी ये कार्ट की डिटेल आपको देख सकते हो। इसके बाद में प्रोसीड टू चेकआउट आपको सिर्फ करना है। अपनी जो भी पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है जो आपके बिजनेस से रिलेटेड है वो आपको देनी है, अपना नाम, लास्ट नेम, जो आपकी कंपनी का नाम होगा। इसके बाद में आपको अपना कंट्री चूज करना है, स्टेट एड्रेस वगैरह, टाउन, सिटी, स्टेट सब कुछ देना है। और लास्ट में यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर जरूर क्लियर करना है ताकि आप यहाँ पे अपना यूजर नेम और अपना पासवर्ड क्रिएट कर सको। एडिशनल नोट कुछ आप देना चाहो तो देखें, आपको सिर्फ यहाँ से प्लेस ऑर्डर के ऊपर क्लिक करना है, आई हैव इसको चेकआउट करना है, प्लेस ऑर्डर करना है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इस समय आपके पास में क्रेडिट कार्ड हो तो ये कोर्स आपको ईएमआई पे भी अवेलेबल हो जाएगा। आप ईएमआई पे के ऊपर भी इस कोर्स को कर सकते हो, आप 12 महीने की ईएमआई भी कर सकते हो अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है। अदरवाइज आप debit card, online banking, net banking, UPI किसी से भी अपना पेमेंट कर सकते हो। इंस्टेंट एक्सेस आपको मिलेगा और तुरंत आप शुरू कर सकते हो। डिजिटल है मतलब anywhere any time you can start your learning for import export business. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक स्वस्थ रहिए, खुद के स्किल्स को डेवलप करते रहिए, क्योंकि देश को आपकी बहुत जरूरत है। जय हिंद, जय भारत।